नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे elvish yadav और maxtern की रीसेंट कंट्रोवर्सी। इस कंट्रोवर्सी को हम शुरू से रिकॉर्ड करेंगे और पूरी कंट्रोवर्सी को हम एनालाइज भी करेंगे और इस कंट्रोवर्सी को हम फाइव पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले पार्ट में कहाँ से कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई, सेकेंड पार्ट में maxtern की साइड, थर्ड पार्ट में elvish yadav की साइड, फोर्थ पार्ट में हम डिस्कस करेंगे एक ऐसा पॉइंट जो बहुत ही लोग नेग्लेक्ट कर रहे हैं मगर it's an important part of the controversy. Fifth part would be conclusion. माफ करना दोस्तों, जब मैं ये वीडियो एडिट कर रहा था तब मुझे रियलाइज हुआ कि फोर्थ पॉइंट पहले डिस्कस करना चाहिए था, क्योंकि ये ये कंट्रोवर्सी को और एक्सप्लेन करेगा। अगर आपने elvish yadav की साइड का वीडियो देखा होगा तब elvish yadav बता रहे थे कि अब लेफ्ट विंग वाले आएंगे और उनको हेट देंगे, उनको डिफेम करेंगे। तो ऐसा elvish yadav ने क्यों कहा, आइए जानते हैं। उसे समझने के लिए हमें जाना पड़ेगा वो फर्स्ट वीडियो जो maxtern और एल्विश के बीच का वीडियो वायरल हुआ था। कि जब ये वीडियो वायरल हुआ था maxtern और elvish yadav का, तब मोस्ट ऑफ द कमेंट थी कि maxtern ने आगे से हाथ बढ़ाया बात करने के लिए, मगर elvish yadav ने मारपीट चुना। और अब ये लेफ्ट विंग कंटेंट क्रिएटर्स ये साबित करेंगे कि Elvish Yadav always chooses the violence. ये अपनी वीडियो में violence दिखा रहे थे और ये हाथ पकड़कर आगे बढ़कर बातचीत करने वाले, वाले में से नहीं है। और ये अपनी पूरी वीडियो इसी नरेशन पे डालेंगे कि elvish yadav एक विलन लगे, जो कि गलत है, क्योंकि यही लोग हैं जब elvish yadav ने हाथ बढ़ाया मुरावर, मुनव्वर फारूकी से बात करने के लिए, यही, यही लोग उनको फेक हिंदू फेक हिंदू बोल रहे थे। So this is the point जो सभी लोग नेग्लेक्ट कर रहे हैं। I think so we should discuss about this as well, क्योंकि लेफ्ट विंग वाले elvish yadav को विलन ही बना देंगे। कहना चाहता हूँ एट नो पार्ट मैं violence को कंडोल नहीं करता। लड़ना झगड़ना से कोई सॉल्यूशन नहीं निकलता और वो नहीं करना चाहिए। ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट होती है जब Elvish Yadav went to Bigg Boss और उसी टाइम से maxtern पोक कर रहे थे elvish yadav और उसके फैन बेस को ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पोस्ट पे। मगर ये कंट्रोवर्सी बढ़ गई जब elvish yadav और मुनव्वर फारूकी रिसेंटली एक क्रिकेट मैच में साथ में मिले और उसी के बाद maxtern और elvish yadav का एक कन्वर्सेशन हुआ और उसके बाद क्या हुआ वो तो आपको पता ही है। तो आइए जानते हैं maxtern की साइड से ये स्टोरी क्या कहती है। maxtern के हिसाब से रिसेंटली जो कंट्रोवर्सी हुई थी elvish yadav और मुनव्वर फारूकी के बीच, उसके एक कमेंट के बाद maxtern डिसाइड करते हैं कि वो elvish yadav से मिलेंगे और elvish yadav ने उनको व्हाट्सएप में अपना एड्रेस भेजा मगर maxtern को मिलना था एक पब्लिक लोकेशन पर। सो maxtern और elvish yadav ने डिसाइड किया एक पब्लिक लोकेशन पर मिलने को। maxtern से हिसाब से ये मुलाकात होगी एक बातचीत की मुलाकात, जो डिफरेंसेस होंगे वो बातचीत से सॉल्व किए जाएंगे और एक वन ऑन वन डिबेट होगा। मगर ऐसा बिल्कुल ही नहीं होता है। जब elvish yadav अपने दोस्तों के साथ आते हैं तब elvish yadav गुस्से से उनको मारपीट करते हैं और उनको फिजिकल इंजरीज भी हो जाती है, जिसके लिए उनको मेडिकल अटेंशन के लिए जाना पड़ता है। maxtern की साइड से एक और बात निकली और वो थी एफआईआर दर्ज करने की। maxtern ने दर्ज की एफआईआर अगेंस्ट elvish yadav, मगर उसमें भी जो उनको लगता था कि ये आईपीएस सेक्शन लगेंगे, मगर वो नहीं लगे थे। अब हम जानेंगे elvish yadav की साइड से ये कंट्रोवर्सी क्या थी। elvish yadav ने बताया कि right after the Bigg Boss maxtern poke कर रहे थे elvish yadav को और उनकी फैन बेस को। वो उनकी फैन बेस को बता रहे थे गवार, जो कि कोई भी क्रिएटर को अच्छा नहीं लगेगा। रिसेंटली जब मुनव्वर फारूकी और elvish yadav दोनों एक साथ मिले तब maxtern ने एक रील शेयर की जो कि elvish yadav को पसंद नहीं आई, और उसी बीच elvish yadav के अनुसार maxtern ने ऐसा बोला कि वो उनके परिवार यानी उनके माता-पिता और उनको जिंदा जला देंगे। वो एक प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट और किसी को भी अच्छा नहीं लगेगा ऐसा स्टेटमेंट सुनने के लिए। और अकॉर्डिंग टू elvish yadav ये स्टेटमेंट सुनने के बाद उनको बहुत गुस्सा आया और वो और वो अपने गुस्से को रोक नहीं पाए। एक और चीज़ elvish yadav के पॉइंट ऑफ व्यू से मालूम पड़ा कि ये maxtern जब आया था तब उन्होंने माइक लगा दिया था, कैमरास लगा दिए थे और अपने दोस्तों के साथ भी थे, यानी ये पूरा सेटअप था अकॉर्डिंग टू elvish yadav. और एंड में elvish yadav भी एक लीगल एक्शन लेने का सोच रहे हैं। I am not sure कि उन्होंने ले ली है या नहीं, मगर वीडियो में ऐसा लग रहा था कि वो भी एक लीगल एक्शन लेने वाले हैं। नाउ लेट्स कंक्लूड कि कौन सही है या फिर कौन गलत है। अकॉर्डिंग टू मी इस कंट्रोवर्सी में कोई भी सही नहीं है, दोनों ही अपनी जगह पे गलत है। elvish yadav की गलती थी कि उनको violence नहीं करना था, उनको मारपीट नहीं करनी थी। अगर आपको इंटरनेट पे कोई ट्रोल कर रहा है, अगर आपको इंटरनेट में कोई प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट दे रहा है, या तो आप उसको इग्नोर करो और या फिर आप पुलिस के पास जाओ और नेसेसरी लीगल एक्शन लो। और maxtern की गलती है ऐसे प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट देना। कोई भी अपने माँ बाप के लिए और अपने लिए ऐसा नहीं सोच सकता। अगर किसी को भी क्या आ जाए तो उसको गुस्सा आएगा ही। और अगर elvish yadav के फैन बेस हेट दे रहे थे maxtern को, तो या फिर उनको ऐसे वीडियो बनाना बंद कर देना चाहिए था, या फिर इस हेट कमेंट को इग्नोर करना चाहिए था, या फिर इस हेट कमेंट के खिलाफ लीगल एक्शन लेना चाहिए था। और एंड में मैं एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ, दोनों maxtern और elvish yadav बहुत ही ग्राउंड लेवल से आगे बढ़े हैं और दोनों ने इतनी मेहनत की है, इतनी कठिनाइयाँ फेस की है, तो आई थिंक कि ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए था दोनों को।
अगर पॉसिबल हो तो दोनों को एक साथ बैठकर बात कर लेनी चाहिए, दोनों को एक दूसरे को माफ़ी मांग लेनी चाहिए क्योंकि दोनों की गलती थी। इस कंट्रोवर्सी को यहीं ख़त्म कर देनी चाहिए। अगर एल्विश भाई या फिर maxtern भाई ये वीडियो देख रहे हैं, आप एक चीज़ होकर ये वीडियो समझिए और ये कंक्लूजन ला दीजिए। अगर neon man या neuzboy ये वीडियो देख रहा है तो प्लीज़ ऐसा कुछ अरेंजमेंट कीजिए कि जहां ये दोनों एक साथ बात कर सकते हो और इसका रिजोल्यूशन हो जाए। Thank you for watching this video. Comment down what should be the conclusion. Meanwhile, you have a wonderful day. Take care, guys.